देन अभी हमने कोलेट्रल लिगामेंट की इंजरीज पढ़ी या क्रूशिएट लिगामेंट की इंजरीज पढ़ी, तो अब हम देख रहे हैं कि हम उन्हें मैनेज किस तरह करेंगे। मैनेजमेंट बेसिकली तो पेशेंट की एज के ऊपर डिपेंड करी होती है, या पैथोलॉजिक प्रोसेस क्या था, एक्टिविटी लेवल क्या था, उस रेट के ऊपर डिपेंड करी होती है। और अगर हम मैनेज करना है तो इसलिए हमें सिवेरिटी ऑफ इंजरी और एक्यूट और क्रोनिक लीजन है ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब अगर हमारे पास ग्रेड वन ग्रेड टू का टीयर होता है ना, तो वहाँ पर हमें क्या होता है कि बेसिक चीज़ होती है, हमने पहले तो पेन रिड्यूस करना है, उसके बाद हम उसको कास्ट वगैरह दे देंगे, वो टीयर हील कर जाएगा। ग्रेड वन में वैसे भी माइल्ड स्प्रेन होता है, ठीक है, और ग्रेड टू में मॉडरेट टीयर होता है, ठीक है। यहाँ पर हम ज़्यादा से ज़्यादा पेन को रिड्यूस करने के लिए या ऐसे राइस प्रोटोकॉल यूज़ कर रहे होते हैं, रेस्ट आइस कंप्रेशन एलिवेशन, ठीक है, पेन को रिड्यूस कर रहे हैं। यहाँ पर हम वो हिंज पहना देते हैं, हिंज कास्ट होता है, ब्रेस होता है, ठीक है, वो पहना देते हैं। स्ट्रेंथनिंग की प्रोग्रेसिव एक्सरसाइजेस करवा रहे होते हैं, और भी प्रोग्रेसिव एक्सरसाइज प्रोग्राम करा रहे हैं, लेकिन मेन हमारा काम क्या होता है कि हमने पेन को रिड्यूस करना है, फ्रिक्शन मसाज से, अल्ट्रासाउंड से, मतलब मोडालिटीज हम और भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। ग्रेड थ्री में हमारे पास कंप्लीट रप्चर हो जाता है, सिवियर टीयर होता है, उसके लिए हमारे पास जो है ना वो मैनेजमेंट थोड़ी डिफिकल्ट है। हम देखते हैं एक्यूट लीजन है तो हमें क्या होगा कि वहां पर पेन होगा अगर हम वेट बेयरिंग कर रहे हैं, ठीक है, सिग्निफिकेंट लिम्प आपको फील होगी इन वॉकिंग और इन स्टैंडिंग, ठीक है, नी का मोशन में रेंज ऑफ मोशन डिक्रीज हो जाएगा, मसल स्पाज्म की एंड फील होगी और स्वेलिंग या इफ्यूजन होगी। क्रोनिक लीजन में पेन अब कम हो जाता है, ठीक है, आपको पता है सिग्निफिकेंट लॉस आ रहा है अब पेन सेंसेशन के अंदर। इसी तरह लिम्प हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है, ठीक है, वो डिपेंड करता है कि अब कितनी जो है वो कितना क्रोनिक है। नी मोशन अब जो है वो रीगेन करना स्टार्ट हो जाएंगे। अगर रिस्ट्रिक्टेड है तो वो सिर्फ स्टिफनेस की वजह से रिस्ट्रिक्टेड है, ठीक है, उधर अब स्वेलिंग नहीं होगी। और सब एक्यूट अगर हमारे पास फेज है तो वो एक्यूट और क्रोनिक के बीच में, तो उसका क्राइटेरिया दोनों के बीच में होगा, मे बी स्वेलिंग हो, मे बी ना हो, मे बी माइल्ड स्वेलिंग हो, ठीक है, इस तरह का केस होगा। Then grade one and two sprains में हमने जो बात की कि वहाँ हम जनरल दे रहे होते हैं कि फ्रिक्शन मसाज करवा रहे हैं, राइस प्रोटोकॉल दे रहे हैं, स्ट्रेंथनिंग करवा रहे हैं जनरल सिर्फ, ठीक है। अगर हमारे पास एमसीएल का स्प्रेन है ना, तो हमने वेल्गस स्ट्रेस को अवॉइड करना है कि बाहर की तरफ से हमें कोई स्ट्रेस ना लगे। लेटरल लीजन है तो वेरस स्ट्रेस को हम अवॉइड करेंगे, ठीक है। अगर एमसीएल का ग्रेड थ्री का स्प्रेन है तो उसमें हम क्या करेंगे, अब ये ग्रेड थ्री में जरा तीनों चीजें डिफरेंट आ जाती हैं। अगर ग्रेड थ्री का स्प्रेन एमसीएल का है तो यहाँ पर हम हिंज कास्ट या ब्रेस कास्ट से इसको इमोबिलाइज कर देंगे ताकि हम एट्रोफी को मिनिमाइज कर सके, वेल्गस स्ट्रेस को एमसीएल के केस में प्रिवेंट कर सके। टू टू एट वीक्स तक ये इमोबिलाइज रहेगा। आफ्टर टू टू एट वीक्स हम जो है वो यहाँ पर एक्सरसाइज प्रोग्राम की तरफ आएंगे। पहले हम वेट बेयरिंग करवा रहे हैं विद क्रचेस, ठीक है, जब तक फुल नी एक्सटेंशन गेन नहीं हो जाती। हमने एमसीएल के केस में बात की थी, हमारे पास नी एक्सटेंशन जो है ना fifteen degrees loss of extension हो चुका है, ठीक है, अब फिफ्टीन डिग्रीज तक वो एक्सटेंड हो रही है, तो हम क्या कर रहे हैं कि वहां पर हम जब तक फुल नी एक्सटेंशन गेन नहीं कर रहे हैं तब तक हम क्रचेस के ऊपर वेट बेयरिंग करवा रहे हैं, क्योंकि इससे ज्यादा नी लॉकिंग में जा नहीं सकती तो कितना वेट बेयर कर सकता है। अब जब स्ट्रेंथ इंप्रूव होगी आहिस्ता आहिस्ता तो तब आपने फंक्शनल एक्टिविटीज की तरफ पेशेंट को लेकर आना है, उसकी डायनामिक स्टेबिलिटी को इनहेंस करना है, ठीक है। या हमारे पास होती है हिंज कास्ट, जिसमें आपकी मूवमेंट भी हो रही है और थोड़ी सी स्टेबलाइज भी है, और ये हमारे पास एमसीएल के केस के अंदर एंगल क्यू एंगल डिक्रीज हो रहा है। Then ACL tier है तो यहाँ पर ग्रेड थ्री स्प्रेन में अगर हम नॉन ऑपरेटिव रिहैब की तरफ आएंगे तो पहले तो हमने करना है कि स्वेलिंग और पेन को यानी इन्फ्लेमेशन एंड पेन को कंट्रोल कर रहे हैं। हम क्वाड्स और हैम्स की आइसोमेट्रिक करवा रहे हैं। आरओएम हमने बात की थी 90 डिग्रीज ऑफ फ्लेक्शन तक लिमिटेड है, 45 डिग्रीज ऑफ एक्सटेंशन तक लिमिटेड है। तो अगर हमने आइसोमेट्रिक करवानी है इंटरनल और एक्सटर्नल रोटेटर्स की तो वो तब होगी जब patient 90 degrees of flexion achieve कर लेता है। अगर इससे भी कम फ्लेक्शन है तो आप नहीं करवा सकते। इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन देंगे, नी ब्रेसेस देंगे। आपने क्या करना है कि जो क्वाड्रिसेप्स की एक्टिविटी करवानी है ना वो मिनिमल एक्टिविटी होनी चाहिए ताकि वो टिबिया के ऊपर एंटीरियर ट्रांसलेशन टिबिया की ना कॉज करे, ठीक है। और uh, क्योंकि एसीएल डैमेज है तो ऑब्वियसली वो एंटीरियरली जो है वो ट्रांसलेट कर जाएगा टिबिया। अब क्या होगा, आपने यहाँ पर मिड रेंज क्वाड्स का वर्कआउट करवाना है, ठीक है। आपने टर्मिनल नी फ्लेक्शन नहीं करवानी, सॉरी नी एक्सटेंशन नहीं करवानी, करवा ही नहीं सकते, एसीएल टीयर है। यहाँ पर आपने हैमस्ट्रिंग की स्ट्रेंथनिंग करवानी है एक्टिव स्टेबलाइजेशन के साथ। Then आप आगे सर्जिकल रिहेबिलिटेशन पे, अब सर्जिकल इंट्रा और एक्स्ट्रा आर्टिकुलर दोनों मेथड हो सकते हैं। अगर रिहैब हो रही है आफ्टर एक्स्ट्रा आर्टिकुलर रिकंस्ट्रक्शन तो वो एग्रेसिव होगी, उसकी वजह से उसके बाद क्या होगा कि अब फंक्शनल एक्टिविटीज की तरफ फुली जो है वो पेशेंट आ सकता है, ठीक है। लेकिन हाई लेवल ऑफ पेन में जो है वो पेशेंट को रिकमेंड नहीं किया जाता कि वो एकदम से फंक्शनल एक्टिविटीज की तरफ आ जाए, ठीक है। अब यहाँ पर एसीएल सर्जरी के बाद जो है क्वाड्स की वीकनेस बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट होती है, पटेलर इरिटेबिलिटी होती है, फ्लेक्शन कॉन्ट्रैक्चर आ जाते हैं, ज्वाइंट स्टिफनेस आ जाता है। एक्सेलरेटेड प्रोटोकॉल जो है उसका हम अगर अगर हम कोई भी प्रोटोकॉल दे रहे हैं तो उसका बेसिकली फोकस किस चीज पे होगा कि इमीडिएट मोशन में लेकर आ रहे हैं हम लेग को, वहां पर नी की फुल एक्सटेंशन में लेकर आ रहे हैं, वेट बेयरिंग करवा रहे हैं विद टॉलरेंस, ठीक है। पेन हो रहा है लेकिन अब आप टॉलरेट करें पेन को। अर्ली क्लोज चेन एक्सरसाइजेस करवा रहे हैं स्ट्रेंथनिंग के लिए एंड न्यूरोमस्कुलर कंट्रोल के लिए, ठीक है। Then aquatic therapy programmes हो सकते हैं, गेट ट्रेनिंग करवा सकते हैं, आ, आ, ये इस पर ट्रेडमिल ट्रेनिंग करवा सकते हैं आरओएम को इनहेंस करने के लिए, ठीक है। बैकवर्ड इंक्लाइन ट्रेनिंग करवा सकते हैं, वो उसमें भी आरओएम इनहेंस होगी, क्वाड्रिसेप का फंक्शनल स्ट्रेंथ इंक्रीज हो रही है वहां पर, ठीक है, और स्ट्रेस डिक्रीज हो रहा है। गेट रीट्रेनिंग करवाएंगे और पॉलीमीट्रिक प्रोग्राम करवाएंगे, ठीक है। <clears throat> Then functional exercises जो है जैसे कि बैलेंस बीम वॉकिंग होगी, vertical jumping and so on, ये हम गेट ट्रेनिंग के लिए यूज करते हैं, ये उसमें कॉमन होता है जब एसीएल की इंजरी हो तो।
आपने नॉर्मल जो है वो स्पोर्ट्स पे आ जाएंगे, जब वापस आएंगे तो वहाँ पे strength skill acquisition and response जो है वो थोड़ा सा डिक्रीज होगा, लेकिन वो आपने रीगेन आप कर सकते हैं इजीली। फिर अगर पीसीएल टीयर है, ग्रेड थ्री का स्प्रेन है, तो वहां पर हमारे पास क्या होगा कि यहाँ पर सिम्टम्स ऑफ डिसेबिलिटी होंगे, मीडियल कंपार्टमेंट में अर्थराइटिस हो सकता है, ठीक है, जो मीडियल साइड है एस्पेक्ट वहां पर पटेलोफिमोरल अर्थराइटिस हो सकता है, स्वेलिंग हो सकती है, पेन हो सकता है जब आप एक्टिविटी कर रहे हैं तब, ठीक है, स्पेसिफिक एक्टिविटी से रिलेटेड पेन भी हम यहाँ पर देख रहे होते हैं जो हमारे पास लिगामेंट के टीयर होते हैं। अब एसीएल वाला रिहैब भी हम फॉलो करेंगे, लेकिन इसमें थोड़ी सी एक्सेप्शंस है। वहां पर हम क्वाड्स का एक्सेसिव वर्कआउट नहीं करवा रहे थे, या हम हैम्स का एक्सेसिव वर्कआउट नहीं करवा रहे सिक्स टू एट तक, ठीक है, एट वीक्स तक आइसोलेटेड वर्कआउट नहीं होगा यहाँ पर भी। क्लोज चेन एक्सरसाइजेस करवा रहे हैं हैम्स की स्ट्रेंथनिंग के लिए, लेकिन हमने पोस्टीरियर टिबियल ट्रांसलेशन यहाँ पर प्रिवेंट करनी है, जिससे वहां पर हम एंटीरियर टिबियल ट्रांसलेशन प्रिवेंट कर रहे थे। Then LCL tear grade three sprain आ गया, यहाँ पर रिहेबिलिटेशन होती है, सेम गाइडलाइंस होती हैं जो कि पीसीएल रिहेबिलिटेशन के लिए होती हैं, ठीक है। रनिंग, जंपिंग, एथलेटिक एक्टिविटीज, ये सब कुछ अवॉइड करना होता है अंटिल आप नियर नॉर्मल स्ट्रेंथ गेन कर लें, आरओएम आपकी फुल हो जाए, नॉर्मल फिमोरोटिबियल रोटेशन वापस आ जाए, ठीक है। देन हमारे पास मिनिस्कल टीयर्स आ जाते हैं, ये हम नेक्स्ट स्लाइड में, नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे इसको।